अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। जैसे कि अब हम स्टार्ट करते हैं सीरीज़ BPS 5 to 15 की Mathematics की Preparation की। तो आज इस वीडियो में हम सॉल्व करेंगे Ratio and Proportion के कुछ Important MCQs और जो क्वेश्चंस रह जाएंगे जैसे कि थर्ड क्वेश्चन है और क्वेश्चन नंबर 6 है, तो उसको मैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में अपलोड करूँगी। ये Part 1 है और Part 2 में अपलोड करूँगी, तो उसके अंदर वो क्वेश्चन का कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। तो आए स्टार्ट करते हैं हम अपने क्वेश्चंस को। अगर आप ये तमाम क्वेश्चन Download करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर गूगल में आकर लिखेंगे Farina Aslam, तो यहाँ पर आप देखेंगे कि यहाँ पर मेरी वेबसाइट ओपन हो जाएगी, जिसे आप इजीली यहाँ पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर आएंगे multiple choice question on ratio and proportion, इस पर क्लिक करें। क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर नीचे आएंगे तो ये तमाम क्वेश्चन सॉल्यूशन में यहाँ पर मौजूद हैं और आंसर्स भी मौजूद हैं। इसके साथ साथ आपको जो है अगर इसको Download करना हो, जो मैं क्वेश्चन अभी वीडियो में समझाऊंगी, तो वीडियो को लाजमी देखिएगा ताकि आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए। तो इसमें आप click click here to download, जब आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपके पास ये एज अ pdf के फॉर्म में Download होकर आ जाएगी। अब अपने पास सेव करके रख सकते हैं, जब भी आपको टाइम मिले आप प्रैक्टिस कीजिए। उम्मीद करती हूँ कि आप वीडियो को पूरा देखेंगे। अब सॉल्व करते हैं हम अपने क्वेश्चंस को।
तो स्टार्ट करेंगे आज के हम क्वेश्चंस में। तो सबसे जो पहला क्वेश्चन है हमारा क्या कह रहे हैं कि in a class there are 20 boys and 15 girls, the ratio of boys to the girl is. हमें Ratio मालूम करना है बॉयज़ टू दी गर्ल्स का। तो किस तरह से हम इसको सॉल्व करेंगे, हमने यहाँ पर लिख दिया कि बॉयज़ Ratio गर्ल्स। अब बॉयज़ हमें कितने गिवन है यहाँ पर आप देख सकते हैं क्वेश्चन के अंदर 20, और उसी के साथ साथ हमें गर्ल्स कितनी गिवन है 15। इन्होंने कहा है कि boys to girls, that mean के पहले हम बॉयज़ को लिखेंगे, Ratio लगाएंगे, उसके बाद हमने गर्ल्स का लिख दिया। अब करेंगे कैंसिल आउट। इस तरह कैंसिल आउट करेंगे कि दोनों एक ही टेबल में कैंसिल आउट हो जाएं। जैसे कि यहाँ पर फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी और फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, तो यहाँ पर Ratio क्या आ गया फोर Ratio थ्री। अब इससे मजीद ही कैंसिल आउट नहीं हो सकता, तो हमारा जो आंसर हो जाएगा वो हमारा क्या हो जाएगा, ए ऑप्शन हो जाएगा फोर Ratio थ्री। इसी तरह ही दूसरा क्वेश्चन है identify the symbol of ratio. ये तो हमें सबको ही पता है कि इनमें से हमारा जो Ratio का साइन है वो कौन सा है। यहाँ पर हमने पहले से मेंशन किया हुआ है Ratio का साइन, तो यहाँ पर आप देखेंगे Ratio का साइन हमारा क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। दैट मीन का इसका करेक्ट आंसर जो होगा हमारा बी ऑप्शन होगा। इसी तरह कुछ और भी Important questions हैं, तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं कीजिएगा, तमाम क्वेश्चंस का कॉन्सेप्ट क्लियर कीजिएगा। उसके बाद अगर कोई क्वेश्चन समझ में नहीं आता तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं, तो मैं कॉन्सेप्ट मजीद क्लियर कर दूंगी। और यही MCQs मेरी वेबसाइट पर भी अवेलेबल है, आप जाकर देख सकते हैं। आए देखते हैं हम बाकी अपने क्वेश्चंस को।
अब हम देखते हैं कुछ और क्वेश्चन। तो यहाँ पर थर्ड क्वेश्चन जो है हमें सॉल्व करना पड़ेगा, तो वो मैं आगे चल के आपको स्लाइड में समझा दूंगी किस तरह सॉल्व होगा। वैसे इसका करेक्ट आंसर बी होगा, लेकिन इसको हम सॉल्यूशन के बाद कंफर्म करेंगे। उसके बाद हम आते हैं फोर्थ क्वेश्चन की तरफ। In A ratio B here A is. अब यहाँ पर कह रहे हैं कि अगर कंडीशन में हमें ए Ratio बी गिवन है तो ए को हमें क्या कहना है, मकसद कि वो क्या कहलाएगा। तो यहाँ पर आप देखिए मैंने यहाँ पर ऑलरेडी यहाँ पर मेंशन किया हुआ है ताकि आप लोगों का कॉन्सेप्ट क्लियर कर सकूँ। तो यहाँ पर कह रहे हैं कि A ratio B that mean कि ए अपॉन बी। अब यहाँ पर ए को हम क्या कह सकते हैं, एंटीसीडेंट, और उसके बाद बी है तो बी को हम क्या कहेंगे, कॉन्सिक्वेंट। तो यहाँ पर हमें क्या बोल रहे हैं कि in A ratio B here A is called. अब ए Ratio बी की कंडीशन हो जिसमें ए हम कैसे कहते हैं, एंटीसीडेंट, दैट मीन कि हमारा सी ऑप्शन जो होगा वो हमारा करेक्ट आंसर होगा। अक्सर इस तरह के Mcqs हमारे टेस्ट के अंदर आ जाते हैं जो कि हमें जहन में नहीं होते, तो इन चीज़ों की नॉलेज होना लाजमी है। अब हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर 5 को। तो इसमें क्या कह रहे हैं कि A ratio B here B is called. अब यहाँ पर कह रहे हैं कि ए Ratio बी हमें गिवन है तो बी को हम क्या कहेंगे। सेम जैसे हमने ए का सीखा कि ए को हम क्या कह रहे हैं कि एंटीसीडेंट, सिमिलरली बी को हम क्या कह रहे हैं, कॉन्सिक्वेंट। दैट मीन कि इसमें जो हमारा करेक्ट आंसर होगा वो हमारा क्या हो जाएगा, सी ऑप्शन हो जाएगा। उसके बाद हम आते हैं 6 पर, तो 6 का जो करेक्ट आंसर होगा वो हमारा सी ऑप्शन होगा, लेकिन इसको भी हम आगे चल के स्लाइड में पूरा कंप्लीटली सॉल्व करेंगे ताकि आप लोगों का कॉन्सेप्ट क्लियर हो। तो ये क्वेश्चन नंबर 6 और क्वेश्चन नंबर 3 जो हमारा रिमेनिंग रहता है वो आगे चल के मैं स्लाइड में सॉल्व करती हूँ, तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं कीजिएगा, कंप्लीट देखिएगा ताकि आप लोगों का कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए। अब देखते हैं हम आगे के Mcqs। तो यहाँ पर क्या कह रहे हैं, equality of two ratios are known as. अब यहाँ पर कह रहे हैं कि दो रेशियोज की जब इक्वलिटी आ जाए तो उसे हम क्या कहते हैं, Ratio कहते हैं, Proportion कहते हैं, वेरिएशन कहते हैं या एंटीसीडेंट कहते हैं। तो सबसे पहले हम 8 Mcqs को समझते हैं, उसके बिहाफ पर हम 7 को भी समझ लेंगे। तो 8 में हमें क्या कह रहे हैं कि in proportion A ratio B, C ratio D, the quantities A D are called. अब यहाँ पर कह रहे हैं अगर हमें कुछ कंडीशन इस तरह की गिवन दी जाए तो इस कंडीशन में हम उन ए डी की क्वांटिटीज़ को हम क्या कहेंगे, दैट मीन के ए डी क्वांटिटीज़ को हम क्या कहेंगे, एक्सट्रीम्स, मीन्स, रेशियोज या ऑल ऑफ देम। तो यहाँ पर आप क्या करेंगे, इसको ऊपर का ऑप्शन तो मैं बता चुकी हूँ कि इसका Proportion होगा, वो कैसे होगा वो भी बता दूंगी। अब यहाँ पर देखें हमें कंडीशन गिवन है कुछ इस तरह की, ए Ratio बी, उसके बाद जो है सी Ratio डी। अब यहाँ पर हम देखेंगे कि हम Ratio में जब सॉल्यूशन करते हैं तो किस तरह करते हैं प्रोडक्ट, ए को डी से प्रोडक्ट करते हैं, फर्स्ट टर्म को लास्ट टर्म से और सेकंड टर्म को थर्ड टर्म से करते हैं, दैट मीन कि बी को सी से करते हैं। तो यहाँ पर हमें जो ए और डी टर्म्स कह रहे हैं, क्वांटिटीज कह रहे हैं, उसे हम क्या कहते हैं, उसे हम कहते हैं एक्सट्रीम्स, और बी और सी को हम क्या कहते हैं, मीन्स। तो यहाँ पर यही पूछा जा रहा है कि in proportion कि ए Ratio बी और सी Ratio डी, जब हम इसको सॉल्व करते हैं, ए ए को डी से प्रोडक्ट करेंगे तो वो हमारी क्वांटिटीज़ क्या कहलाएंगी, वो क्वांटिटीज़ हमारी एक्सट्रीम्स कहलाती हैं। अगर इसकी जगह आ जाए हमारे पास बी सी, दैट मीन कि वो हमारी क्या कहलाएंगी, मीन्स कहलाएंगी। तो यहाँ पर जो इसमें हमारा करेक्ट आंसर होगा वो हमारा क्या हो जाएगा, एक्सट्रीम्स हो जाएगा। अब इसी को ही देखते हुए ऊपर वाले क्वेश्चन को समझते हैं। इन्होंने कहा है कि अग-, अगर equality of two ratio, that mean के दो रेशियोज की इक्वलिटी आ जाती है तो उसे हम क्या कहते हैं, किस तरह से, जब हम प्रोडक्ट ऑफ एक्सट्रीम्स करें और प्रोडक्ट ऑफ मीन्स करें, दैट मीन कि यहाँ पर अगर दो ऐसी टर्म्स गिवन हो जिनको मल्टीप्लाई करके हम साइड पे रखें और इन दोनों को मल्टीप्लाई करके रखें तो दोनों के आंसर अगर सेम आ जाएं तो वो हमारे क्या कहलाते हैं, proportion कहलाते हैं। जैसे कि ए को डी के टर्म से मल्टीप्लाई किया, दैट मीन के अगर हमने टू, यहाँ पर टू है और यहाँ पर थ्री है, तो हमने टू को थ्री से मल्टीप्लाई किया तो क्या आया, सिक्स आया। सिमिलरली फिर हमने यहाँ पर बी को सी से मल्टीप्लाई किया तो भी सिक्स आया, दैट मीन कि वो हमारा क्या कहलाएगा, proportion कहलाएगा। अगर वो नहीं आता तो हमारा इक्वल नहीं आता तो वो हमारा नॉट proportion होगा, अदरवाइज ये हमारा क्या कहलाएगा, proportion कहलाएगा। तो ये यही कह रहे हैं कि अगर रेशियोज के अंदर इक्वलिटी आ जाए तो हमें क्या कहना चाहिए उसको, वो हमारा proportion कहलाता है। तो इसी तरह जो है हमें आइडेंटिफाई करना होगा। एक एग्जाम्पल के तौर पे अगर हमें गिवन दे दें कि आप बताएं कि ये हमारा proportion है, नॉट proportion है, या कुछ और भी ऑप्शन दे सकते हैं इसके साथ, तो आप लोग ये चीज़ ज़रूर देख लीजिएगा कि ए को डी से प्रोडक्ट कीजिएगा, दैट मीन कि फर्स्ट टर्म को लास्ट टर्म से मल्टीप्लाई कीजिएगा और सेकंड टर्म को थर्ड टर्म से मल्टीप्लाई करके देख लीजिएगा। दैट मीन कि product of extremes equals to product of means. जब मल्टीप्लाई करके रखेंगे अगर इक्वल आ जाए तो वो हमारा proportion कहलाएगा, अदरवाइज नॉट proportion कहलाएगा। और ये भी बात जहन में रखिएगा कि प्रोडक्ट ऑफ एक्सट्रीम्स हमारे कौन से होते हैं, ए और डी होते हैं, और प्रोडक्ट ऑफ मीन्स हमारे क्या होते हैं, बी और सी होते हैं। तो इस तरह से हमारा जो है आंसर आ गया। अब हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन में। तो क्वेश्चन नंबर नाइन में क्या करें कि इन proportion यहाँ पर हमें गिवन है the quantities B C are called, जैसे कि उसमें पूछा था कि ए डी को हम क्या कहते हैं और उसके बाद हम बी सी की बात करें तो उसे हम क्या कहेंगे। तो पीछे की स्लाइड में ए डी को हम क्या कह रहे थे, जब हमारे पास कुछ इस तरह की कंडीशन आ जाए उसे हम मीन्स तो कहते हैं, लेकिन किस तरह कहते हैं इसके सॉल्यूशन के मुताबिक। यहाँ पर देखें कि मैंने आप लोगों को बताया था, इस क्वेश्चन के थ्रू हम समझते हैं कि प्रोडक्ट ऑफ ये हमारे एक्सट्रीम्स कहलाते हैं, फर्स्ट एंड लास्ट टर्म हमारे एक्सट्रीम्स कहलाते हैं, सेकंड और थर्ड टर्म को हम जब प्रोडक्ट करते हैं तो वो हमारे क्या कहलाते हैं, मीन्स कहलाते हैं। तो ये हमारे ए बी सी डी, तो यहाँ पर आप देखिए बी ये है, सी हमारा ये है, दैट मीन के बी सी के प्रोडक्ट को हम क्या कहते हैं, उसे हम मीन्स कहते हैं। तो इसलिए इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, हमारा मीन्स हो जाएगा। उसके बाद हम टेन पर आते हैं। इसमें कह रहे हैं कि एक्स की वैल्यू को फाइंड आउट करें। तो हमने यहाँ पर क्वेश्चन जो हमें गिवन है हमने सेम रीराइट कर लिया, two ratio nine equals to X ratio thirty six. अब हम करेंगे प्रोडक्ट, इन दोनों को टू मल्टीप्लाई बाय थर्टी सिक्स करेंगे और नाइन मल्टीप्लाई बाय एक्स करेंगे। दैट मीन कि प्रोडक्ट ऑफ एक्सट्रीम्स, ये हमारे एक्सट्रीम्स कहलाते हैं। टू और थर्टी सिक्स को जब प्रोडक्ट करेंगे ये हमारे प्रोडक्ट ऑफ एक्सट्रीम्स होते हैं और ये हमारे प्रोडक्ट ऑफ मीन्स होते हैं। दैट मीन कि बी सी हमारे क्या है, ये है, क्योंकि जब ए ये है, बी आपका ये, सी आपका ये, डी आपका ये, according to the general form. तो ये हमारा बी सी, तो यहाँ, यहाँ पर देखिए ऊपर वाले MCQs में यही पूछ रहे हैं कि बी सी की क्वांटिटीज़ को हम क्या कहते हैं। तो बी सी की क्वांटिटीज़ को हम कहते हैं मीन्स और ए डी की क्वांटिटीज़ को हम कहते हैं एक्सट्रीम्स। अब यहाँ पर करते हैं हम प्रोडक्ट, तो क्वेश्चन नंबर टेन को सॉल्व करते हैं। नाइन मल्टीप्लाई बाय एक्स किया तो क्या आया nine X, two multiply by thirty six करेंगे तो क्या आ जाएगा सेवेंटी टू। अब हमें क्या करना है, एक्स को मालूम करना है, तो एक्स हमारा सेम यही रहेगा, नाइन या मल्टीप्लाई हो रहा है, अगर इस तरफ हम डिवाइड कर दें या डायरेक्ट हम कैंसिल कर दें कि नाइन वन ज़ा नाइन और नाइन एट ज़ा सेवेंटी टू, यहाँ पर आप डायरेक्ट कैंसिल कर दें, नाइन वन ज़ा नाइन, नाइन एट ज़ा सेवेंटी टू, दैट मीन कि एक्स की वैल्यू हमारे पास क्या आ गई, हमारे पास एट आ गई। दैट मीन कि इसमें जो हमारा करेक्ट आंसर होगा वो हमारा क्या हो जाएगा, सी ऑप्शन हो जाएगा।